हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करें कई बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है UP TGT PGT exam date के बारे में। साथ ही साथ अगर बात की जाए बिहार के बाद यूपी में भी नई शिक्षक भर्ती को लेकर इक्यावन हज़ार एक सौ बारह प्लस सत्रह हज़ार नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती विज्ञापन के बारे में। साथ ही साथ हम बात करेंगे और भी कई और बड़ी लेटेस्ट अपडेट जैसे कि बीएड को यूपी सुपर टीईटी के अंदर मौके के बारे में डिटेल में बात करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें और वीडियो को लाइक कर दें, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारी online Adda for study YouTube channel से मिलती रहे। शुरुआत करते हैं सबसे पहली अपडेट के साथ। आगे बढ़ने से पहले हम बात करें BIHAR D.EL.ED की बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चक्षु प्रकाशन की है, जो कि आपको स्टडी गाइड देखने के लिए मिलती है नवीनतम पाठ्यक्रम पर आधारित। इसमें आपको 3000 से ज़्यादा बहुविकल्पीय क्वेश्चन, चार सॉल्व पेपर और 100% आप सभी के अकॉर्डिंग टू सिलेबस इसको तैयार किया गया है। सामान्य Hindi, गणित, विज्ञान, सामाजिक अध्ययन, जनरल English, इसके अलावा तार्किक विश्लेषणात्मक क्षमता भी आपको देखने के लिए मिलती है, जैसा कि आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख भी सकते हैं। इसके अंदर आपको मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस के साथ साथ मिलता है सभी क्वेश्चन की डिटेल में आंसर की, साथ ही साथ सभी क्वेश्चन की सटीक उत्तरमाला। इस बुक को आप Amazon या FLIPKART से परचेस कर सकते हैं, जिसके लिंक मैंने आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, या फिर आप इसे अपने नज़दीकी स्टोर से भी परचेस कर सकते हैं। स्टडी गाइड के साथ चक्षु प्रकाशन का प्रैक्टिस सेट भी आता है, जिसको आप लोग परचेस करके अपनी तैयारी को और बेहतर बना सकते हैं। इस बुक को परचेस करने के लिए लिंक दोनों के वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है, अभी लिंक पे क्लिक करें और परचेस करें। और सबसे पहली जो अपडेट है वो है UP TGT PGT के बारे में। जैसा कि दोस्तों आप सभी जानते हैं कि चाहे वो UP TGT PGT हो या फिर उत्तर प्रदेश की नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती या इसके अलावा कोई और शिक्षक भर्ती जो उत्तर प्रदेश के अंदर है, लेकिन उसका आयोजन उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग के माध्यम से करना है, जिसको आप नए आयोग के नाम से भी जानते हैं। नए आयोग के ऊपर सीधे तौर पे सारी की सारी भर्तियां टिकी हुई हैं, चाहे वो UP TGT PGT हो या इसके अलावा प्राइमरी शिक्षक भर्ती। लेकिन ऐसे में अगर बात कर ली जाए UP TGT PGT एग्जाम के बारे में, क्योंकि इसका विज्ञापन 2022 में माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन आयोग के माध्यम से निकाला गया था और अब इसकी जो परीक्षा है वो नई शिक्षा सेवा चयन आयोग से ही होनी है। लेकिन कब होगी, किस महीने में होगी, कौन सी तारीख को होगी, इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी मैं आपको दे दूं जो मुझे मिली है। जैसा कि दोस्तों आप सभी जानते हैं कि अभी हाल ही में नए शिक्षा सेवा चयन आयोग को लेकर यहाँ पर जो सदस्य, इसके अलावा उसके अध्यक्ष को लेकर विज्ञापन जारी किया गया था। विज्ञापन का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट कर लिया गया था 15 जनवरी तक। उसके बाद में आगे के 15 दिनों तक सर्च कमेटी के माध्यम से सभी आए हुए आवेदनों पर छटनी करके यहाँ पे जो सदस्यों की इसके अलावा अध्यक्ष को नाम रेकमेंड करने हैं, वो शासन के सामने रखने हैं और फिर शासन की अनुमति के बाद में यहाँ पर सदस्य और अध्यक्ष के जो नाम हैं, वो डिस्क्लोज किए जाएँगे। इसको लेकर जो जानकारी देखने के लिए मिली है उसके मुताबिक नए शिक्षा सेवा चयन आयोग इसके अलावा जो सर्च कमेटी की तरफ से आवेदन मांगे गए थे, वो आवेदन मिल चुके हैं और आवेदन को लेकर पूरे तरीके से सदस्यों के नाम, इसके अलावा अध्यक्ष के नाम को लेकर यहाँ पे जो सजेशन है, रिकमेंडेशन है, वो भी भेजी जा रही है। यानी कि ये प्रोसेस अभी भी कहीं ना कहीं अंडर प्रोसेस है और नई शिक्षा सेवा चयन आयोग को लेकर जो उम्मीद अभी जताई गई थी कि फरवरी के पहले सप्ताह के अंदर, यानी कि फर्स्ट वीक ऑफ फरवरी के अंदर नया शिक्षा सेवा चयन आयोग गठित हो सकता है, वो तो आप जानते हैं कि फर्स्ट वीक भी निकल गया और अभी भी आयोग को लेकर जो प्रोसेस है वो अंडर पाइपलाइन है, ऐसा कह सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर रिकमेंडेशन भेजा जाएगा, फिर शासन की अनुमति मिलेगी, फिर शासन उन नाम को डिस्क्लोज करेगा, फिर जाकर नया शिक्षा सेवा चयन आयोग का सीधे तौर पे जो गठन है वो देखने के लिए मिलेगा। अब इस प्रोसेस में कितना समय लगेगा, तो होने को तो एक सप्ताह में सब कुछ हो सकता है। ये सरकारें अपने लिए सुप्रीम कोर्ट को आधी रात खुलवा देती हैं, नया आयोग बनाना कोई बड़ी बात थोड़ी है, लेकिन चूंकि ये मामले धीरे धीरे चलाते हैं इसलिए कह सकते हैं कि अभी एक से लेकर दो हफ्ते का समय लग सकता है इस पूरे के पूरे प्रोसेस में और नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के बनने में। यानी कि अगर मैं आपको ये कहना चाहूँ कि फरवरी का महीना भी धीरे धीरे करके काफ़ी निकल जाएगा नया आयोग बनने में, तो ये गलत नहीं होगा, क्योंकि अध्यक्ष और सदस्यों के नाम देने से ही काम नहीं बनेगा, वो वहाँ पे जाकर कार्यभार ग्रहण करेंगे, प्रोसेस शुरू करेंगे, तब जाकर कहीं कोई फाइनल कंक्लूजन पे पहुँचेंगे भर्तियों को लेकर। तो फरवरी का महीना भी धीरे धीरे करके इसमें बीच में आ रहा है, चाहे वो आधा आए या थोड़ा सा ज़्यादा। लेकिन अगर बात की जाए टीजीटी पीजीटी एग्जाम कब तक देखने के लिए मिलेगा, तो अभी जो कंडीशंस दिखाई दे रही हैं उसके बिहाफ में अगर चुनाव आप सभी के अप्रैल के अंदर करवाए जाते हैं तो इस इसकी जो परीक्षा देखने के लिए मिलेगी वो मार्च या अप्रैल में होना काफ़ी मुश्किल हो जाएगी, क्योंकि अभी आयोग बना नहीं है और आयोग जब तक बन नहीं जाता कोई भी महीना कोई भी तारीख बताना संभव नहीं है। अगर आयोग में पूरा समय लग जाता है, पूरा फरवरी निकल जाता है, तो शायद ये जो परीक्षा आपको देखने के लिए मिलेगी वो सीधे तौर पे फिर चुनाव के बाद भी जा सकती है। अगर चुनाव अप्रैल में होती है तो, अगर चुनाव आगे जाएंगे तो ही ये परीक्षा पहले हो पाएगी, अदरवाइज कंडीशंस बहुत ज़्यादा क्रिटिकल हो चुकी हैं टीजीटी पीजीटी को लेकर। लेकिन चूंकि मैं अभी कोई तारीख आपके लिए कमिट नहीं कर सकता, उसकी वजह है जब मैंने अधिकारियों से पूछा तो उन्होंने बताया कि जब तक आयोग के सदस्य अध्यक्ष नहीं आ जाते उससे पहले किसी तारीख या किसी मंथ के बारे में कुछ भी कह पाना संभव नहीं है। अगर आज ही आयोग और सदस्य आ जाएं तो परीक्षा भी बहुत जल्द हो जाएगी, लेकिन आएंगे कब ये कहना अभी संभव नहीं है। ये बात हो जाती है आपके UP TGT PGT एग्जाम के बारे में।
अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं बिहार के बाद यूपी में भी नई शिक्षक भर्ती के विज्ञापन को लेकर। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि बिहार में एक के बाद एक दो भर्ती आ गई, तीसरी भर्ती आने वाली है, चौथी भर्ती को लेकर अनाउंसमेंट हो चुकी है। ये सेम वैसा चल रहा है जैसे कि किसी चीज़ की कोई मशीन नहीं होती है, आप उसमें एक प्रोसेस करने के लिए सामान डालते हैं, वो सामान आगे जाता है, बनता रहता है, दूसरी तरफ रेडी होके निकलता है और तीसरी तरफ पैकिंग पर चला जाता है, चौथी तरफ वो बिक जाता है। कुछ ऐसा ही यहाँ पे देखने के लिए मिलता है कि मशीन में शिक्षक भर्ती डालते हैं, थोड़ी देर में निकलती है, फिर उसके बाद परीक्षा होती है, रिजल्ट आता है, पूरा प्रोसेस होता है, नियुक्ति मिलती है, नियुक्ति पत्र दे देते हैं, शिक्षक भर्ती हो जाती है। फिर एक शिक्षक भर्ती की अनाउंसमेंट होती है, फिर डालते हैं, फिर हो जाती है, फिर प्रोसेस चलता है और फिर नियुक्ति मिल जाती है। और ऐसा ही कुछ अभी बिहार के अंदर दो भर्तियों को लेकर हो चुका है, तीसरी की घोषणा हो गई है, चौथी आने वाली है। लेकिन उत्तर प्रदेश जहां पे उम्मीदों का प्रदेश कहा जाता है, उसके बारे में क्या है, इस पर थोड़ी सी बात की जाए। इक्यावन हज़ार प्लस सत्रह हज़ार नई शिक्षक भर्ती विज्ञापन जारी करने के लिए अब छात्रों के माध्यम से हल्ला बोल कर दिया गया है, जिससे कि इतने सालों का जो सूखा है कम से कम वो समाप्त हो चुके हैं। इस वीडियो को दिखाने से पहले छोटी सी कटिंग में आपको दिखा दूं कि नई शिक्षक भर्ती की मांग को लेकर बेरोजगारों ने किया प्रदर्शन। एससीईआरटी निशांतगंज लखनऊ के अंदर नई शिक्षक भर्ती की मांग को लेकर लेट लतीफी रवैये के चलते टीटी सीटीटी उत्तीर्ण अभ्यर्थी कहीं ना कहीं धरना करने के लिए मजबूर है। पिछले चार वर्षों से नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती का विज्ञापन नहीं आया है। पिछली सरकार में पुराने शिक्षा मंत्री सतीश चंद्र द्विवेदी ने चुनाव के पहले आश्वासन दिया था कि सत्रह हजार शिक्षक भर्ती आएगी, लेकिन नहीं आई और उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में एक काउंटर लगाया था जिसमें बताया गया था कि इक्यावन हज़ार शिक्षक भर्ती निकाली जाएगी। तो ऐसे में अभ्यर्थियों के माध्यम से मांग की गई कि इक्यावन हज़ार प्लस सत्रह हज़ार और तमाम उन पदों को जोड़कर नई शिक्षक भर्ती का जो विज्ञापन है वो जारी किया जाए, जिससे कि अभ्यर्थियों की जो मांगें पूरी हो सके। कल एक धरना प्रदर्शन रखा गया था, कल एक नया धरना प्रदर्शन शुरू हो रहा है।
नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए तैयारी। लखनऊ में कमरा मिल चुका है। पैदल मार्च। आप सब अधिक संख्या में लखनऊ पहुंचिए। कल पाँच तारीख को एस सी में धरना है, देख ही रहे हैं सारी डोरी डम्बर लेकर उत्तर प्रदेश के डीएलएड प्रशिक्षित लखनऊ पहुंच चुके हैं। धन्यवाद।
जैसा कि आप सभी ने अभ्यर्थियों के माध्यम से भी सुना, अब अभ्यर्थी नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर लखनऊ एससीईआरटी पहुंच चुके हैं। देखना ये होगा कि सरकार पे कितना दबाव बनता है। जो भी अपडेट रहेगी आपको इस चैनल के माध्यम से दे दी जाएगी। सवाल बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि क्या बीएड करने वाले अभ्यर्थियों को सुपर टीईटी में मौका मिल सकता है, तो इसकी दो बातें हैं। पहली ये कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर तो अभी तक नहीं, लेकिन अगर सरकार कोई नई नियमावली या कोई नया नियम बना दे तो बिल्कुल, लेकिन अभी ऐसा ना तो अनाउंसमेंट हुई है ना कुछ। अगर होगी तो मैं आपको जानकारी उस समय के आधार पर देता रहूँगा। इसी के साथ अगर बात कर ली जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा आयोजित की जाने वाली डीएलएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा के लिए आवेदन प्रक्रिया शुक्रवार से शुरू हो गई है। राज्य भर के 306 डीएलएड कॉलेजों में 30,750 सीटों के नामांकन के लिए 15 फरवरी तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए www.dledbihar.com पर जाकर आवेदन करना होगा। परीक्षा समिति के द्वारा जारी परीक्षा कैलेंडर के अनुसार डीएलएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा के लिए 6 से लेकर 15 मार्च के बीच में ऑनलाइन आयोजित की जाएगी इसकी परीक्षा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching this video.